Personality science Psychology का एक बहुत ही रोचक और महत्वपूर्ण हिस्सा। इंटरपर्सनल रिलेशंस को और भी बेहतर बनाने के लिए Personality साइंस समझना आवश्यक है। हेलो, मैं Dr. Anuradha Harkare, मैं एक Psychologist और Counsellor हूँ। Psychology Sundays इस चैनल में आपका स्वागत। हमारी Personality केवल अपने पारिवारिक संबंधों में नहीं, बल्कि ऑफिस में, सोसाइटी में, सब जगह बहुत मायने रखती है। अपने बॉस से लेकर घर में काम करने वाली मेड तक जिस तरह से हम बात करते हैं उस सभी जगह में मायने रखती है। कई तरह की पर्सनालिटीज हम देखते हैं। कभी कोई बहुत इंटेलिजेंट होता है लेकिन उसका ईगो आड़ आता है और उसकी जैसी चाहिए वैसी ग्रोथ नहीं होती। कोई व्यक्ति मीठी मीठी बातों में माहिर होती है, मतलब बातें करने में माहिर होती है, लेकिन होती है सिर्फ बोल बच्चन, वास्तव में किसी काम की नहीं। हम जो भी करते हैं, जैसा सोचते हैं, उसके पीछे अपना व्यक्तित्व बहुत बड़ा, अपने, उसके पीछे अपने व्यक्तित्व का बहुत बड़ा संबंध होता है। कभी अपनी Personality की कुछ बातें हमें खलती ज़रूर हैं, पर उसमें कैसे सुधार लाए ये समझ नहीं आता। और यदि दूसरा कोई हमें बदलने का सुझाव देता है तब हमें गुस्सा आता है, लगता है ये कौन मुझे बताने वाला, पहले खुद को, पहले खुद के, खुद को सुधारने का सोचो, फिर मेरी गलती निकालो। वास्तव में हमें बदलने की सही में ज़रूरत होती है। पर यदि अपने Personality के बारे में कुछ साइंटिफिक चीज़ें हमें समझ में आए और वो भी ऐसे व्यक्ति से जो पूर्णतः निष्पक्ष हो, तो शायद हमें अपने Personality की ऐसी बातों का एहसास होगा जिन्हें सुधारना आवश्यक है। और ऐसा प्रयास यदि हम करते हैं तो निश्चित रूप से हमें अपनी Personality डेवलप करने के लिए कुछ अलग नहीं करना पड़ेगा। सोचिए, कोई आपसे यदि पूछे कि अदरक लहसुन वाली नई आइसक्रीम आई है तो क्या आप उसे ट्राई करेंगे? घर पर, ऑफिस में यदि कोई आपसे कुछ डॉक्यूमेंट मांगता है तो क्या आप दो मिनट में ला सकते हो या दस मिनट अलमारी के सभी ड्रॉवर्स तलाशते रहते हो? बस में या ट्रेन में बगल में बैठे किस, आ, किसी अजनबी से आप खुद होके बात करते हो या अपने मोबाइल में या किताब में खोए रहते हो? किसी ने जरा सा कुछ बोल दिया तो क्या आंखों में तुरंत आंसू आते हैं या आप गुस्सा हो जाते हो? आपको बहस करना पसंद नहीं, इसलिए आप हमेशा कॉम्प्रोमाइज करते हो या अपनी बात लोगों के गले उतार ही छोड़ते हो। पर्सनालिटीज बहुत कॉम्प्लिकेटेड और मल्टी डायमेंशनल होती है। हर किसी का स्वभाव अलग होता है। देखा जाए तो मनुष्य का स्वभाव स्थायी समझा जाता है और जिसे पूर्ण रूप से बदलना बेहद डिफिकल्ट भी है, पर प्रयत्न पूर्वक कुछ हद तक उसे बदला जा सकता है। पर उससे पहले हमें अपनी Personality पूरी रूप से समझनी तो चाहिए, कहाँ इंप्रूवमेंट कर सकते हैं ये देखना होगा और फिर बदलने का प्रयास भी। खुद को बदलने के बजाय हम देखते हैं कि सब लोग दूसरों को बदलने में उसका प्रयास कर रहे हैं, जो कि नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है।
हजार बार समझाया होगा लेकिन सुनने का नाम ही नहीं लेता, ऐसा आपने न जाने कितने लोगों से सुना होगा। नाकाम होने के बावजूद, बार बार कोशिश करने के बावजूद हम दूसरों को बदलने का प्रयास छोड़ते ही नहीं हैं। किसी दो व्यक्ति का स्वभाव एक जैसा हो ये शायद ही पॉसिबल है। व्यक्ति व्यक्तियों में जो अलगाव है वो इतना ज्यादा है कि दो जुड़वा बच्चे भी एक समान नहीं होते। फिर भी दुनिया के करोड़ों लोग केवल पांच स्वभाव लक्षणों में ही उनकी या Personality Traits में ही दिखाई देते हैं, यह मानना कितना कठिन होगा। पर Goldberg, Paul Costa और Robert Macrae जैसे साइकोलॉजिस्ट ने काफ़ी रिसर्च के बाद पर्सनालिटी टेस्ट बनाई है जो Five Factor Model के नाम से जानी जाती है। और उन, उनके हिसाब से, मतलब इस पर्सनालिटी टेस्ट के हिसाब से दुनिया भर के सब व्यक्तियों में केवल पांच ही स्वभाव विशेष Personality Traits दिखाई देते हैं। और इस पर्सनालिटी टेस्ट का नाम है Big Five और NEO-PI. दुनिया की सबसे पॉपुलर पर्सनालिटी टेस्ट में से एक ये है। और इन Five Personality Traits का नाम है openness, conscientiousness, extraversion, agreeableness, neuroticism. इस Five Factor Model के अनुसार कोई व्यक्ति, चाहे पुरुष हो या महिला, अमीर हो या गरीब, शिक्षित हो या अशिक्षित, सब में केवल ये पांच विशेषताएं ही होती हैं, Five फैक्टर्स, जिन्हें OCEAN के नाम से जाना जाता है। अर्थात प्रत्येक व्यक्ति में इन फैक्टर्स, प्रत्येक व्यक्ति इस फैक्टर्स के स्पेक्ट्रम पर होती है। हर एक व्यक्ति में हर एक फैक्टर होता है, कुछ कम कुछ ज्यादा। किसी के पास एक आधा फैक्टर है ही नहीं या पूरा एक ही फैक्टर है, ऐसे कभी नहीं होता। तो इन सभी फैक्टर्स के बारे में जानना बहुत ही रोचक होगा, इसलिए आज से पर्सनालिटी सीरीज शुरू करने जा रही हूँ, जिससे आप खुद को नए सिरे से समझ पाएंगे कि वास्तव में हम कैसे हैं, क्या हमें अपना मौजूदा स्वभाव का उपयोग होता है या निजी जिंदगी में, करियर में नुकसान होता है। अपनी पर्सनालिटी की ऐसी कौन सी बातें हैं जिन्हें हमें बेहतर करना होगा। दूसरों को बदलने की कोशिश किए बिना क्या अपने स्वभाव का ही बेहतर उपयोग हम संबंधों में सुधार लाने के लिए कर सकते हैं? क्योंकि दूसरों को बदलने की कोशिश करना कितना मुश्किल है ये कोई कहने की जरूरत नहीं। तो ये सब जानने के लिए Psychology Sundays Hindi इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आप खुद के बारे में जानने के लिए कितना उत्सुक है ये कमेंट बॉक्स में शेयर करें। मिलते हैं Psychology Sundays Hindi के अगले एपिसोड में, पर आज का एपिसोड देखने के लिए धन्यवाद।